नमस्कार, मैं हूं Suresh Cwhanke और आप देख रहे हैं chalte-chalte. chalte-chalte में पहली बार एक ऐसा गेस्ट हमारे साथ है जिनको बॉम्ब धमाके में अरेस्ट हुआ है, एक साल की सजा हुई है। abu azmi जी, स्वागत करूं या क्या करूं?
ज़बान मालूमात रखिए आप, अगर आप जर्नलिस्ट हैं तो आप सच्चाई मालूमात रखिए।
तो
मेरी कोई सज़ा वज़ा नहीं हुई है।
एक साल जेल में थे तो?
जी नहीं, जेल में तो किसी को भी रखा जा सकता है। इस, जिस मेरे, मैं बम ब्लास्ट के नाम पर बेगुनाह बगैर किसी एविडेंस के पकड़ा गया और मैं, मेरा केस सुप्रीम कोर्ट तक बेगुनाही साबित करते करते मुझे एक साल लग गया।
तो? हाँ हाँ
इस देश में इंसाफ मिलता है परंतु बहुत लेट मिलता है।
हम्म हम्म आप तो कहते हैं कि इंसाफ ही नहीं मिलता मुसलमानों को।
सज़ा कैसे हो सकती है? मैं नहीं नहीं, इंसाफ तो मतलब इंसाफ मिलता है कहीं ना कहीं, बहुत देर से मिलता है और कई कई नहीं नहीं कई जगह इंसाफ मिलता भी नहीं ना।
हम्म चलिए एक एक सुधारणा तो हो गई कम से कम, कम से कम ये इतनी सुधारणा हुई कि मिलता है।
नहीं, सुधारना क्या है, हमारा देश है, इसके लिए हम जान देने को तैयार है। सुधारने की क्या इसमें सवाल, जो सच्चाई है, सच्चाई है।
रही बात जेल की, तो मैंने कहा कि आप जेल में थे, ये तो सच्चाई है।
जी हाँ, हाँ ठीक है, जेल था बिल्कुल, जेल में तो गांधी जी भी थे, जेल में तो आपके, आपके जेल में तो आपके गांधीवादी तो हूँ मैं, मैं गांधी जी की नीति पे चलता हूँ और गांधी जी की नीति को देश में आम करना चाहता हूँ।
तो तो गांधी जी हो गए आप, अबू abu azmi गांधी जी हो गए।
जो लोग गांधी जी के खिलाफ, जो गांधी जी के कातिल हैं, मैं उनको दुनिया के सामने नंगा कर दिखाना चाहता हूँ। ये लोग देश प्रेमी नहीं बल्कि देशद्रोही हैं।
अच्छा, एक गांधी के कातिल की बात आप करते हैं जिसको सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये गांधी के कातिल नहीं थे, आरएसएस की बात आप कर रहे हैं, लेकिन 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 लाखों करोड़ों लोगों के कत्ल करने वाले आतंकवादियों का गुरु जाकिर नाइक का समर्थन करते हैं।
सब जानते हैं, सब जानते हैं, सब जानते हैं। क्या बात करते हैं आप, जबान सुना रहे हैं, आप पे मुकदमा हो जाएगा, केस हो जाएगा, इंसाफ होगा तो क्या बात करते हैं आप, कैसे हो जाएगा जाकिर नाइक?
अरे उसके लिए तो मैं तैयार हूँ। अरे मुकद मुकदमे के लिए क्या डरता है?
आप बात करते हैं जाकिर नाइक, अरे जाकिर देखो आपको क्या नहीं नहीं आप लोग आप आप लोग जो है आप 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 लोग आप लोग आर एस और ये I S I के लोग, I S I S के लोग और इस इस और इसराइल के लोग मिल करके इस देश में islam को ज़बरदस्ती बदनाम करना चाहते हैं।
जाकिर में दम होता ना तो पांच साल चुप नहीं बैठता, मुकदमा कर देता। बांग्लादेश कह रहा है, मैं नहीं कह रहा हूं, इस्लामिक कंट्री कह रही है। हाँ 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 हाँ
जाकिर नाइक ने एक काम किया है कि islam के ख़िलाफ़ जितनी चीज़ें आप लोगों के पास थी उसने ला करके सबकी सबकी क्लेरिफिकेशन कर दिया। वो लोग जो चुपते हुए सवाल कर रहे थे जाकिर नाइक से, islam में ये खराबियाँ, islam में ये चीज़ें हैं, जाकिर नाइक ने भले मंच पे लगा करके आपके बड़े बड़े धार्मिक लीडरों के सामने ऐसा क्लियर कर दिया, ऐसा ऐसा कर, ऐसा कर, सुनिए सुनिए, ऐसा कर दिया कि उन लोगों ने होश हवाश में आकर के कहा कि साहब हम तो islam के खिलाफ थे लेकिन islam में दाखिल होना चाहते हैं, वो आपको भारी पड़ रहा है।
क्या किया? चार चीजें आपने बोली है, चार चीजें आपने बोली। हाँ हम्म हम्म जाकिर नाइक कह रहा है कि गणपति अगर भगवान है तो साबित करके दिखाइए। ये abu azmi तैयार है इस, इससे सहमति दिखाने के लिए।
नहीं नहीं देखिए, जाकिर नाइक जो भी कह रहा है कुरान के उसमें कह रहा है, मैं किसी के किसी के धर्म का अपमान करना बिल्कुल नहीं, मैं नहीं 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 गणपति को नहीं, अब मैं क्यों मानूंगा, आप मानिए भगवान, मैं क्यों मानूंगा भगवान?
तो आप पहले कहिए ना, आप गणपति को भगवान मानते हैं कि नहीं? आप मानते हैं कि नहीं? हाँ, तो आपको आपत्ति है कि उस पर?
मैं मैं भगवान को आपका धर्म आप मानिए, मैं अपना धर्म मानूंगा।
हाँ, लेकिन आप मुझे गणपति को भगवान है साबित करके दिखाओ, ऐसा कह सकते हैं क्या?
नहीं, मैं मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि मैं मुझे धर्म के बारे मुझे धर्म के बारे में मालूमात नहीं है, लेकिन मैंने जाकिर नाइक जो कह रहा है वो सब कुछ सब जो एविडेंस के साथ कह रहा है।
हाँ, ये नहीं कह सकते। जाकिर नाइक ये कह रहा है। अरे आंधी भक्त छोड़िए, अंध भक्त मत बनिए जाकिर का।
देखिए सुनिए ना भाई साहब, वही जाकिर नाइक ने इसी आज़ाद मैदान में टेबल लगाया और कहा कि Hinduism and Muslim धर्म की सिमिलरिटीज पे आओ बहस कर लो।
हाँ हम्म श्री श्री को मंच पे बुलाया और अपमानित किया।
सच्चाई बोला, सच्चाई, आप मानित नहीं, सच्चाई सच्चाई बोला, सच्चाई, सच सच।
मैं बताता हूं ना, मैं वीडियो दिखा सकता हूं, इस वक्त आपको वीडियो दिखा सकता हूं। श्री श्री को मंच पे बुलाया और ऐसी ऐसी चीजें उल्टी सीधे पूछी, श्री श्री चले गए।
अरे भाई साहब, आपके आज bjp के लोग सुनिए, आज bjp के लोग खुलेआम मंच मंच लगा रहे हैं, ए, पुलिस उनके पास है, सायरन है, लाल बत्ती लेकर के क्या क्या भाषण दे रहे हैं, क्या भाषण दे रहे हैं?
तो तो bjp वाले से लड़िए ना आप, आप लोग, आप bjp वाले से लड़िए,
आर आरएसएस bjp का बगल बच्चा है,
हाँ तो आरएसएस वाले से लड़िए।
ठीक है ना। आपका आपका टीवी तो वही काम करता है, आपका टीवी तो उन्हीं का है।
अरे हम तो, हम तो एक पत्रकार है, हम तो एक पत्रकार है।
नहीं नहीं, आपका टीवी, आपका टीवी उन्हीं के उन्हीं के ख्यालों को लेकर के आग लगाता है देश के अंदर।
हाँ ख्याल आप कहिए, लेकिन एक आग लगाई बताइए। जाकिर के भाषणों से लाखों कत्ल हुए, बंदूकें उठी, सुदर्शन टीवी देख के किसी ने किसी ने कई बार आतंकवादी हमला किया।
नो नो नो, जाकिर के जाकिर के भाषणों से hindu मुस्लिम में एकता हुई। जाकिर ने हिंदुइज्म, hindu और मुस्लिम को एक किया।
चलिए आप, आप एक बात से तो जाकिर से सहमत हुए। जाकिर कहता है दुश्मनों की औरतों का बलात्कार करो, आप सहमत हैं?
नहीं, कभी नहीं कर सकते। नो नो not at all, कभी नहीं, आपके दिखाई नहीं सकते आप।
मैं वीडियो दिखाता हूं ना। अच्छा मैं अगर ये वीडियो दिखाऊं,
आप आप कट एंड पेस्ट कर देंगे, कोई बात यहाँ से उठाकर वहां चिपका देंगे, वहां से यहाँ ला देंगे, ऐसा नहीं।
अच्छा अगर कट एंड पेस्ट नहीं है, अगर जाकिर ने ये कहा है तो आप इससे असहमत हैं?
कोई भी मुसलमान कि आप बलात्कार करो, मैं हंड्रेड परसेंट जाकिर के खिलाफ खड़ा हो जाऊंगा अगर जाकिर ने कहा होगा।
हाँ दुष् बिल्कुल, ये वीडियो मैं आपको दिखाता हूँ, अभी इंटरव्यू में दिखाता हूँ।
दिखा दीजिए ना, कोई सवाल ही नहीं।
दूसरा उसने कहा है कि धर्म के लिए सुसाइड बॉम्बर बनो।
नो,
अभी प्रेस में भी कहा, आज भी कहा। कितना अंधभक्त बनेंगे आप वो आदमी?
देखिए देखिए मैं देख देखिए मैं नहीं मैं देखिए सुनिए, किसी मैं कहाँ मैं मैं किधर भक्ति कर रहा हूँ?
आप राजनेता है, उच्च शिक्षित है, जरा कुछ कुछ आंखें खोल के नायक की भक्ति करिए, वो तो खलनायकों का नायक है।
मैं कह रहा हूँ कि नहीं नहीं, जाकिर ने जाकिर ने जाकिर ने खुलेआम कहा, जाकिर ने खुलेआम कहा कि I S I S Islamic हो ही नहीं सकता।
तो आप आंख बंद करके कैसे कह रहे हैं कि उसने ऐसा नहीं कहा? जाकिर ने आज कहा, आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा।
अगर एक आदमी भी islam के नाम पर किसी को मारता है तो पूरी दुनिया को मारता है, उसको कंडेम करना चाहिए, फांसी की सज़ा देना चाहिए। बार बार ये कहा तो बलात्कार की बात कहाँ करेगा जाकिर? जहाँ से ये कैसे कह सकता है कि ऐसा करो?
मैं तो आपको वीडियो दिखाने को तैयार हूं ना।
वो आप लोग कहीं से उसको कट पेस्ट कर देंगे, मैं नहीं मान सकता हूँ। अगर ऐसा है तो जाकिर पर मुकदमा होना चाहिए, इंक्वायरी करो, केस भेजो, जेल भेजो, मैं कुछ नहीं बोलता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल, दर्शकों के लिए ये एक न्यूज़ है और हम ये वीडियो दिखाते हैं और इस केस को आप करेंगे।
अगर जाकिर ने ये कह दिया कि सुसाइड बम ब्लास्ट सुसाइडर ब्लास्ट वो बनो, सुसाइड करो जाके और जो है ब्लास्ट करो जा करके, अगर कहीं भी islam में कोई भी इंसान ये कह दे कि किसी बेगुनाह को मारो चाहे किसी तरह से भी, तो मैं उसके उसके खिलाफ खड़ा जाऊँगा।
हाँ तो तो आप केस करेंगे। देखिए अभी आप आगे बेगुनाह पे, वो कह रहा है कि युद्ध स्थिति में ये मंजूर है।
अरे भाई साहब, आपने आपने नहीं सुना है, आपने ये नहीं सुना है उसकी आ, कि आ, उसमें कहा गया है, वेद में कहा गया है कि अर्जुन अर्जुन तुम अर्ज, अर्जुन है ना जानकार, अर्जुन सुनो, ये वेद एक वेद में कहा है, मैं का, कहा है उन्होंने, सुनो बात बात तो सुनो ना आप आप सुनो तो सही, सुनो तो सही, क्या क्या कहा है, आप बात तो सुनो।
हम्म अब वो आदमी कब से वेद के जानकार हो गए? कितने वेद हैं? कितने वेद हैं? वेद में अर्जुन है क्या? अर्जुन महाभारत में है। अरे भाई कम से कम पढ़िए, वेद, वेद में महाभारत कहाँ से आ गया? वेद में अर्जुन कहाँ से? यही यही बातें करता है, यही बात करता है वो नायक जाकिर नायक झूठ बोलता है, फलाना चैप्टर फलाना है।
धर्म की, धर्म के नो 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 नहीं नहीं कभी कोई सवाल ही नहीं, झूठ बोलने कोई सवाल नहीं।
अरे क्या है।
धर्म की किताब में लिखा हुआ है, hindu धर्म की किताब में, कौन सी किताब में लिखा आप देख लो जाकर के, उसमें लिखा हुआ है कि अर्जुन तुम ये धर्म युद्ध करो और अगर तुम धर्म युद्ध में मारे गए तो तुम तुमको स्वर्ग प्राप्ति होगी, और अगर इस धर्म युद्ध तुम हारे तो तुम्हें जो है भगवान की तरफ से तुम जो है वो मिलेगा।
हम्म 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 ठीक है, वो किसके, अच्छा ये किसका हो रहा है धर्म युद्ध? ये महाभारत हो रहा है कौरव और पांडवों में।
धर्म युद्ध हो रहा है ना जी हाँ हो रहा है धर्म हो रहा है, यस, इसी तरह से
जाकिर कह रहा है गैर इस्लामिक और इस्लामियों में, जाकिर कह रहा है कि मुसलमान गैर मुसलमानों में।
देखिए नहीं नहीं गैर गैर मुसलमानों
मतलब आप सुरेश चव्हाणके से हिंदू से धर्म युद्ध करना चाहते हैं हिंदुस्तान में रह के?
नहीं नहीं, हम हिंदू भाइयों से हाथ मिला करके उनके अंदर प्यार मोहब्बत बढ़ाना चाहते हैं। आप लोग आग लगा रहे हो, आप चाहते हो कि हम हम आपको ऐसी बात मिले उसे ले जा करके अपनी दुकान चमकाओ आप लोग।
अरे उसकी क्या जरूरत है, उसकी कोई जरूरत नहीं है।
नहीं आपको ऐसी आप नहीं नहीं आप लोग ऐसी चाहिए।
वो तो वो तो ओवैसी और आपकी इसी से चलती है।
कौन है ये?
खैर ओवैसी तो आपको ओवरटेक कर गया, पहले बोलने के लिए बदनाम होते थे अबू आज़मी, अब तो ओवैसी है।
कौन है ये? कौन है ये? कौन है ये? कौन है ये? कौन नहीं अबू आज़मी abu azmi कभी भी धर्म के खिलाफ नहीं बोला, व्यक्ति के खिलाफ बोला है। abu azmi ने हमेशा ऐसे लोगों के खिलाफ बोला है जो लोग इस देश में हिंदू मुस्लिम के नाम पर संघर्ष लड़ाई करते हैं, उनके खिलाफ बोला है। धर्म के खिलाफ बोलने का सवाल ही पैदा नहीं होता।
ओवैसी कहता है इतने धार्मिक उदाहरण हैं, अब मुझे बताइए खुलेआम धर्मांतरण करा है और वो टीवी पे लाइव दिखा रहा है, क्या आप इसका आप समर्थन करेंगे?
हंड्रेड परसेंट समर्थन करूंगा कि क्या बुरा क्या बुरी बात है। आप आप आरएसएस के लोग आगरा में जब जाकर के एक लोगों को बुला करके ये कहा कि आप गरीब लोग हो, आपको आपको मैं राशन कार्ड दिला दूंगा, क्या कर दूंगा, मदद कर दूंगा, और ले जा करके एक जगह पर बिठा करके उनको टीका लगा करके वहाँ पर आ, उनको पूजा करवाने लगा और जाकर उसके बाद चैलेंज किया कि अलीगढ़ में एक मंच लगेगा, उसमें कुछ पाँच लाख पंद्रह लाख रुपए देंगे।
हम्म, हाँ, हम्म। तो राशन कार्ड के लिए मुसलमान धर्म बदलता है।
क्या मतलब? गरीब बेचारा था, उसको नहीं धर्म बदला नहीं उसने, ज़बरदस्ती उन्होंने हवाट किया।
हम्म, हम्म।
वो तो वो लोग मार पीट करके डरा करके लड़ हम नहीं हम धर्म की हम तो धर्म हम तो हम तो धर्म की अस, नहीं नहीं
आप आप क्या लालच देते हैं? आप क्या लालच देते? आप तो जन्नत की लालच देते हैं, आप तो जन्नत की लालच देते हैं कि धर्म के लिए मरो जन्नत मिलेगी, बहत्तर हुरे मिलेंगे, वहां विश्व सुंदरियां मिलेगी, मनचाही शराब मिलेगी।
हम तो ये भी कह, हम हम तो ये भी कहते हैं कि एक आदमी को मारने से मारने के बाद जहन्नम मिलेगी, हूरें नहीं मिलेंगी।
हम्म, हम्म, हम्म,
अगर मुसलमान हो तो किसी तो आदमी के साथ प्यार मोहब्बत से बात करो, उनको अगर तुमने मारा तो तुम्हें हूरें नहीं बल्कि जहन्नम में टुकड़े होंगे तुम्हारे।
हम्म। ये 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 सूफी सूफी वाली आप बात कर रहे हैं, ये सूफी वाली बात, सूफी मुसलमान की बात है।
मैं सच्चाई वाली बात कर रहा हूँ।
और जो जाकिर नाइक है वो कौन है?
जाकिर नाइक बहुत अच्छा आदमी है, इस्लामिक प्रीचर है।
वो वहाबी, वहाबी है। आप कब से धर्म बदल दिया आपने?
मैं मैं भी वही हूँ, अल्लाह को मानने वाला हूँ।
वह वहाबी आप भी नहीं, आप भी वहाबी हैं।
मैं मैं वहाबी, देवबंदी, शिया, सुन्नी, बरेलवी, ये सब चीज़ें नहीं, मेरा भी कोई मसलक है, मज़हब है, लेकिन मेरे मसलक मेरा मज़हब कोई भी कुछ भी हो, लेकिन मेरे नहीं मेरे मसलक मज़हब में नहीं नहीं सुनिए ना, मैं कोई मौलवी नहीं हूँ, मैं हर जगह मैं तो बरेलवी मस्जिद में जाता हूँ, देवबंदी में जाता हूँ, मैं कोई आलिम नहीं हूँ, लेकिन मेरा मसलक ये कि आपस में भाईचारगी फैलाओ।
हाँ, वो क्या है, वो क्या है? नहीं क्या है, क्या है बताने में क्या हर्ज है? हाँ, कि वोट चाहिए ना, मुसलमान का वोट तो मुसलमान ही होता है।
अगर नो नो अगर कोई हिंदू भाई भी है तो उसके साथ में ऐसा प्यार से रहो, ऐसा प्यार से रहो कि वो आदमी खुद तुम्हारे पास चल के आ जाए।
हम्म। अच्छा, वहाबी के बारे में बताइए, वहाबिज्म जो islam है इसका आप समर्थन करते हैं?
वहाबी islam क्या है? कुछ नहीं है, ये सब सब ढकोसला है, बेवकूफ़ बनाने की बात है।
पूरे पूरे देश भर के मुसलमान, सारे मुसलमान उसके खिलाफ है, प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए जगह नहीं मिल रही है मुंबई में।
नो नो कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कोई कोई मुसलमान कोई मुसलमान खिलाफ नहीं। कुछ लोग ऐसे हैं जो भटक गए हैं, ऐसी बातें करते हैं, ये हमारी आपसी बातें हैं, समझ लेंगे हम लोग, उसको लेकर आप मत उड़िए उसको, वो कुछ नहीं है।
हम्म। उसको समझाने के लिए एक हजार करोड़ रुपए आ गए सऊदी अरेबिया से, लेकिन यहाँ का जो देशभक्त मुसलमान है ना वो नहीं बदल रहा है, वो कम है लेकिन बदल नहीं रहा है।
नहीं नहीं उसको ऐसा कुछ नहीं, कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं। देखिए देखिए ऐसा है कि हर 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 मसलक के लोग, हर थॉट के लोग अपने अपने थॉट पर चल सकते हैं, लेकिन मारने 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 की और किसी धर्म को मारने की किसी थॉट में नहीं।
हाँ। हम्म।
भाई जाकिर नाइक खुलेआम कह रहा है, मैं वीडियो दिखा रहा हूँ, सारे चैनल दिखा रहे हैं, YouTube पे अवेलेबल है।
अच्छा आपको एक बात पूछूं मैं, अच्छा मुझे एक बात बताइए ना, आप खुलेआम माइक पे कह रहा है आदित्यनाथ पूरी भीड़ के अंदर कि जब तक इस इलाके की मस्जिदों के मीनारों से हर हर महादेव का नारा नहीं होगा, जब तक हम चैन से बैठने वाले नहीं है, इसमें अल्लाह अकबर का नारा नहीं बल्कि हर हर महादेव का नारा आएगा।
हाँ। हम्म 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 हम्म
तो आपको अच्छा लगता है क्या?
हम्म। नहीं, ये वीडियो तो मैंने नहीं देखा है, आप मुझे दिखाइए, उस पर बात करते हैं।
मैं अभी दिखा अभी दिखाता हूँ आपको, अभी दिखाता हूँ।
लेकिन अभी हम जाकिर नाइक की बात करें, योगी आदित्यनाथ पे तब बात करेंगे जब यूपी में प्रचार में आएंगे।
हाँ नहीं, क्यों अभी करो ना बात, जो लोग जो आग लगा रहे हैं वो लोग।
यूपी में आज का विषय तो वो है ना, आज का विषय तो जाकिर नाइक है, आज का विलन जाकिर नाइक है, आज का देशद्रोही जाकिर नाइक है, आज मानवता का दुश्मन जाकिर नाइक है।
नो नो, जाकिर जबान जबान संभाल के आप बात कीजिए, आप प्रेस वाले हैं, इसका मतलब किसी को अपमानित नहीं कर सकते। जाकिर नाइक के खिलाफ नहीं नहीं जाकिर नहीं नहीं, ये मीडिया ट्रायल है, ये ये मीडिया ट्रायल है,
ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये मुसलमान कह रहे हैं, मुसलमान कह रहे हैं। कल यूनुस असलाई हमारे पास लंदन से जुड़े थे, उन्होंने कहा ये मुसलमान हो ही नहीं सकता, हम लोग मुसलमान हैं, ये तो दहशतवादी है।
ये ये मीडिया नहीं नहीं,
ये
क्यों आपने मौलाना मौलाना अरशद मदनी का बयान नहीं सुना क्या?
अरे वो मदनी तो अभी तक विरोध करते थे, ये जाकिर नाइक का 10 साल तक देवबंद ने विरोध किया।
क्यों क्यों नहीं, कहा नहीं नहीं, देखिए ना, देखिए धर्म के नाम पर, मसलक के नाम पर कई विचार अलग हो सकता है, उसका कोई विरोध कर सकता है, परंतु किसी को मारना, आतंकवाद से जाकिर नाइक को जोड़ना, इसका एक एक बच्चा न कि सिर्फ कोई मुस्लिम बल्कि हिंदू लोग भी इसका समर्थन करेंगे। आप सुनिए ना उसकी वीडियोस, आपको क्यों इतनी परेशानी हो रही है?
नहीं, हम तो वीडियो दिखा रहे, हम तो दो, हम सात साल से दिखा रहे।
मुझे
जाकिर नाइक खुद सामने आने के बजाय के रहमान खान के थ्रू हमको नोटिस भिजवा रहे, मनीष तिवारी के थ्रू भिजवा रहे, सुशील कुमार शिंदे से दबाव ला रहे हैं।
आप गलत चीज़ दिखा रहे हो ना, अच्छी चीज़ दिखाओ ना आप।
अरे अच्छी दिखाने के लिए आप अच्छी बोलेंगे तब दिखाएंगे ना।
एक बात सुन लो, आप आप आरएसएस की, आप आरएसएस की नहीं, आप आरएसएस के
अबू आज़मी की क्या बात दिखाए बताएं, abu azmi की क्या बात दिखाए, क्या बोलते हुए दिखाए abu azmi को? abu azmi को बोलते हुए कोर्ट ने सजा सुनाई 2000 में।
दिखाओ दिखाओ,
आपने ये क्या कहा?
झूठ से सुनाई, खत्म हो गई, खत्म हो गई इस पे।
आपने आपने कहा कि हिंदुस्तान का टुकड़ा कर देंगे।
नहीं, हमने कहा धर्म के ऊपर आंच नहीं आ सकती। और सुनिए, उसको भी गलत तरीके से दिखाया गया है और आज सज़ा नहीं हुई मुझे, सज़ा नहीं हुई मुझे, आपको गलतफहमी हो रही है।
अच्छा, ये बोलने के लिए आप हम्म हम्म हम्म
मुझे सज़ा एक मजिस्ट्रेट ने दे दिया था, हाई कोर्ट ने उस सज़ा ख़त्म कर दिया, कहा कि गलत केस चला है, फिर से जाओ मजिस्ट्रेट कोर्ट में केस चलाओ, इसे गलत फैसला हुआ है। आप क्या बात कर रहे हैं? ताली बजाइए आप भाई साहब।
अरे क्या ताली बजाइए, आप तो छूटे कैसे, इसकी जांच होनी चाहिए।
हम्म हम्म
93 के बॉम्ब ब्लास्ट में आप बाहर कैसे छूटे, इसकी जांच होनी चाहिए।
वो तो क्या, वो क्या, वो क्या कि आप, आपके ख्यालों वाले कुछ लोग हैं जो चाहते हैं कि इस देश के अंदर मुसलमानों को किसी तरह से भी आतंकवादी बना दो, जो देश प्रेमी उनको भी गलत फंसा दो।
हाँ।
इसी तरह से मुझे यहाँ पर congress की सरकार थी, लोगों ने गिरफ्तार किया था, नहीं क्या कर पाए मेरा साँच को, साँच को आँच नहीं, हाँ एक साल तो लग गया, लेकिन मैं छूट कर आ गया, मेरा कोई केस चला नहीं है, एविडेंस कोई कोर्ट में नहीं गया है।
हम्म हम्म हम्म।
कोर्ट ने देखा कि जो एविडेंस जो लाया है सब झूठा है,
को abu azmi कोर्ट से इसलिए छूट गए क्योंकि सबूत नहीं थे।
हाँ सबूत नहीं थे।
जिनको भागने के लिए आपने जगह दिला दी वो तो भाग गए।
सबूत ही नहीं बचे तो क्या करेंगे?
मैंने दिला दिला जगह झूठ कहा गया, झूठ कहा गया।
यही तो कहा गया ना। ट्रैवल एजेंसी थी, इस देश से बाहर भेजने में अबु आज़मी ने अपनी ताकत लगाई जो भी मुंबई में आके कमाई है।
ये सब आप आपके जैसे लोगों ने सब केस बनाया, परंतु सच्चाई सामने आई तो मैं छूट करा गया।
हम्म। मैं तो स्कूल में था 93 के बॉम्ब में।
अब अब आप स्कूल आप आप स्कूल में रहे हो या आरएसएफ कैंप में रहे हो?
हमने देखा कि बच्चे बच्चे घर से निकले थे, बच्चे घर से निकले हो और बारहवीं परीक्षा देके फिल्म देखने जा रहे थे, आपके समर्थकों ने बम धमाके कर दिए, लोग मर गए, 250 लोग मर गए उसमें, आपको पता है?
आप
आप उसको एक छोटा सा बम धमाका कह रहे हैं।
मुझे नहीं नहीं तो सज़ा हुई ना उनको जिसने जिन्होंने किया था, सज़ा मिली उनको, मिलना चाहिए सज़ा जिन्होंने किया।
उनको तो बचाने के लिए आपने फंड इकट्ठा किए,
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। आप अगर मैं फंड इकट्ठा करता तो मैं जेल में होता, बाहर कैसे रहता?
अपने आरोपियों को बचाने के लिए फंड इकट्ठा किए, निर्दोष मुसलमानों को बचाने के लिए मसीहा अबु आज़मी आगे आगे मुसलमानों को बचा रहा है, ऐसा नहीं हुआ।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। हाँ, आज भी आज भी आज भी निर्दोष आदमी चाहे किसी धर्म का भी हो, मैं ज़रूर उसके आगे आऊँगा, उसको ज़रूर बचाने की कोशिश करूँगा।
एक एक hindu बचा है, एक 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 hindu.
बिल्कुल। कई कई सौ कई सौ hindu मेरे साथ हैं।
हम्म
मंदिर जहाँ, यहाँ पे एक मंदिर थी मलाड के अंदर, जिसका तोड़ने का ऑर्डर आ गया था, कोई मदद नहीं कर रहा था, और मैंने उसके नेता गए थे श्री आडवाणी जी से मिलने के लिए, आडवाणी जी मिलने को तैयार नहीं थे।
हम्म हम्म
उस मंदिर को बचाने वाला मैं हूँ, आज भी स्टे वो मंदिर को हाथ नहीं लगा सकता।
हम्म हम्म।
जनाब आपको पता है क्या, आप लोग करेगा तो फट जाएगा ये सुन करके कि अबू आज़मी ने वो मंदिर कैसे बचा दिया।
नहीं, अगर ये सच है तो अच्छी बात है, मैं इसके लिए अभिनंदन करूंगा।
सच नहीं तो झूठ क्यों बोलोगे? मैं आप माइक पे बोल रहा हूँ, मैं मैं दिखाऊँ मैं नहीं नहीं हम नहीं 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 हम वोट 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 हम लोग नहीं करते, हम लोग ऊपर वाले के लिए करते हैं, दुनिया में अमन शांति रहे इसलिए करते हैं।
अगर ये है तो अभिनंदन करूंगा, भले वोट के लिए किया हो, लेकिन किया तो ये अभिनंदनीय है। हाँ।
हम हम तो उस ख्यालात के हैं कि hindu और मुसलमान साथ साथ रहें, परंतु
तो ऊपर वाले पे इतना भरोसा है तो ज़रा वो सजा भी दे सकता है, इस पे भी भरोसा रखिए।
बिल्कुल सज़ा देगा, गलत करेंगे तो गलत करेंगे,
महिलाओं के लिए आप कहते हैं कि अगर महिला किसी पे बलात्कार करे या महिला बलात्कार के केस में महिला को फांसी होनी चाहिए।
बिल्कुल होना चाहिए, आज भी कह रहा हूँ होना चाहिए। अगर महिला किसी आदमी के साथ, किसी आदमी के साथ बिना शादीशुदा किसी के साथ जाकर वो सेक्सुअल सेक्सुअल सब बनाती है तो दोनों को सज़ा होना चाहिए, मैं आज कह रहा हूँ।
हम्म हम्म शारीरिक संबंध। हम्म हम्म
और चौदह सौ साल पहले islam ने कहा था, आज मेरे देश की सरकार कह रही है कि फांसी की सजा दी जाए।
हम्म। आप कह रहे दोनों की होनी चाहिए।
बिल्कुल
आपके नेता मुलायम सिंह कहते हैं कि बच्चों को माफ करना चाहिए, गलती हो गई, बलात्कार कर दिया।
नहीं नहीं, देखिए देखिए ऐसा है ना कि मैं कह रहा हूँ, मैं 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 जो कह रहा हूँ, मैं कोई सियासी बात नहीं कर रहा हूँ, कुछ नहीं, मैं बिल्कुल सच्चाई कह रहा हूँ कि देश में अगर देश में अगर देश में
तो मुलायम सिंह का, मुलायम सिंह ने ऐसा कहने का निषेध करेंगे? मुलायम सिंह ने ऐसा कहने का निषेध करेंगे?
देश में अगर बला, देश में अगर बलात्कार को ख़त्म करना है तो बलात्कारियों को फांसी की सज़ा होना चाहिए।
हम्म हम्म
कोई महिला बिना शादीशुदा के किसी आदमी के साथ शारीरिक संबंध करे और प्रूव हो जाए तो उसको भी सज़ा होना चाहिए।
हम्म।
ये यही कानून बनेगा तो देश में अमन शांति होगी, वरना क्या होगा, औरतें जाएंगी मर्द।
नहीं, ये ठीक है, ये ये नैतिकता की बात है, ये अच्छी बात है, लेकिन लेकिन जिस पार्टी में आप काम करते हो, मुलायम सिंह कहते हैं कि बच्चों को माफ कर दो, होते हैं बलात्कार, जाने दीजिए।
ईमानदार, ये सच्चाई है। देखिए उन्होंने इस बेस पर कहा है, इस बेस पर कहा कि लोग ज़बरदस्ती फंसा देते हैं, बलात्कार होता नहीं है, ला जा करके साथ में घूमेंगे, शादी करना है, क्या करना है, और लड़की अपनी मर्जी से जाएगी, बाद में उसको बलात्कार बना देगी।
हम्म
मैं तो कहता हूँ कि मर्जी से जाए बिना मर्जी के जाए, उसको फांसी होना चाहिए।
अच्छा, अब दिल्ली मुंबई मुंबई पे आते, मुंबई के राजनीति पे आते हैं। मैं आज देख रहा था, प्रोफाइल पढ़ रहा था, मैं भी हूँ महाराष्ट्र का, लेकिन आज आपकी इंटरव्यू करने आया तो देख रहा था कि महाराष्ट्र के सबसे अमीर राजनेता अबु आज़मी,
मैं राजनीति लोगों की सेवा के लिए करता हूँ, अपना पैसा कमाता हूँ, लोगों को जाकर मदद करता हूँ और मैं कोई कोई चीज़ छुपा के नहीं रखता हूँ। मुझसे बड़े बड़े सारे हैं, मैं सबसे छोटा हूँ, परंतु मैंने अपनी,
शरद पवार के राज्य में शरद पवार सबसे अमीर राजनेता नहीं है, abu azmi है।
ये तो मजाक हो जाएगा ना, ये तो मजाक है ना।
ऐसा है ना? ये तो कागज भी आपने लिख के दिया है, तो शरद पवार ने झूठ दिया है, शरद पवार ने झूठ दिया।
और मैंने सच्चाई दिया ना, मैं सच्चाई, मैं कुछ छिपाता नहीं हूँ। वो आप उनसे पूछो क्या दिया क्या नहीं दिया है। लेकिन नेता लोग अपनी प्रॉपर्टी किसी और के नाम करके छुपा कर रखते हैं। मैं जो है और जो मैं अपनी सारी की सारी चीज़ें ओपन करके देता हूँ, क्योंकि मुझे कोई डर नहीं है। मैंने कोई राजनीति से एक रुपया कमाया नहीं, बल्कि हज़ारों लाखों रुपया राजनीति में खर्चा करके लोगों की मदद करता हूँ।
इसमें दाऊद के कितने हैं आपके जो पैसे 126 करोड़ जो है, इसमें दाऊद के कितने हैं?
कौन है ये? मैं पहचानता भी नहीं उनके, मेरे क्या लेना देना। इंक्वायरी कर लो आप, आप आपकी सरकार आज चल रही है, आज इंक्वायरी कर लो ना आप। बोल दो आरएसएस के चीफ को आपके दोस्त हैं, आपके
abu azmi का किसी को फ़ोन जाता है तो लोग डरते हैं, कहते हैं दाऊद का फ़ोन आ गया ही समझ लो।
लोग खुश होते हैं कि वो आदमी आ गया हमको मदद करेगा। क्या बात करते हो आप?
हाँ नहीं नहीं, जो जो जिनको डरना चाहिए वो डरते भी है ना।
देखिए इस देखिए आप आप सच्चाई बयान कीजिए। इस देश में जो लोग ऐसी बातें करके देश को विभाजित करें उसके खिलाफ खड़े होना चाहिए। आज देश को आईएसआई से बहुत बड़ा ख़तरा है, दूसरा अंदर इंटरनल जो है ना, ये आरएसएस जो विंग बना रही है उससे भी ख़तरा देश को है।
अब मुझे बताइए, आईएएस का नाम आपने लिया, आईएएस तो कह रहे हैं कि हमको islam का राज्य स्थापित करना है,
अच्छा मैं पूछूंगा, आईएएस जब islam कह रहा है कि किसी एक आदमी को मारना मारना पूरी दुनिया को मारने के बराबर है, मारना कहीं अलाउ नहीं है, तो कैसा कैसा इस्लामिक हो सकता है वो?
वो नॉन इस्लामिक है, वो नॉन इस्लामिक है, वो तो अल्लाह अकबर का नारा दे के बम फोड़ते हैं ना।
और अगर इस्लामिक है, नॉन इस्लामिक ही है, झूठ बोलता है, झूठ बोलता है, उसको उसको चेक करो, वो नॉन इस्लामिक इस्लामिक होने से भले कोई मुसलमान हो सकता है, कोई मुसलमान बिकाऊ मुसलमान हो हो सकता है, मुझे तो लगता है मुसलमान होगा ही नहीं, और अगर होगा भी ना तो चेक करो।
हिंदुस्तान से गए, हिंदुस्तान से एक लाख लड़के आईएएस में भर्ती होने के लिए गए और वो भी सेल्फी खिंचा के गए जाकिर नाइक के साथ।
भाई आज ठाकुर प्रज्ञा सिंह, पुरोहित पांडे, उपाध्याय, ये कौन है?
हाँ, हाँ, बेचारी निर्दोष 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 ठाकुर प्रज्ञा सिंह को उसके ऊपर आरोप पत्र दाखिल नहीं कर पाए।
ये कौन है? निर्दोष है। अरे पूरी कोशिश कर रही है आज आरएसएस, कैसे उसमें स्टेटमेंट हो चुका है, एटीएस ने पहले स्टेटमेंट कोर्ट में ले चुका है, अभी सरकार भी कुछ नहीं कर सकती।
देखिए प्रज्ञा ठाकुर का प्रज्ञा ठाकुर का आपने नार्को करवाया, कुछ नहीं निकला।
सब मिला, सब निकला, सारे विटनेसेस आ चुके, सारा एविडेंस मौजूद है, सारा एविडेंस मौजूद है।
ब्रेन मैपिंग करवाया, कुछ नहीं निकला। लाई डिटेक्टर किया, कुछ नहीं निकला।
इन लोगों ने गांधी जी को मारने वाले वो लोग थे, मुसलमानों का नाम लिया।
हाँ तो कोर्ट से दो चार महीने में साध्वी प्रज्ञा बाहर आ जाएगी, आएगी दो चार महीने में।
सुनो, मालेगांव में आएगी नहीं, मालेगांव में ब्लास्ट हुआ, मालेगांव ब्लास्ट हुआ, मुसलमानों का नाम लिया।
वो तो वो तो 600 करोड़ रुपए आ गए साध्वी बाहर ना आने के लिए सऊदी से मुंबई में वकीलों को और सबको मैनेज करने के लिए।
सुनो सुनो, औरंगाबाद आप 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 जल्दी पकड़ो ना, इंक्वायरी करो ना, किधर किधर है आपकी सरकार की उसे वो आ, एजेंसियां, सरकार की एजेंसियां किधर है?
हाँ तो करेंगे ना, करेंगे ना, वो तो हम सरकार को भी पूछेंगे ना। ये मैं अखबार की न्यूज़ को कोट कर रहा हूँ, जो मैं कह रहा हूँ कि साध्वी प्रज्ञा छूटने की स्थिति पैदा होते ही,
नहीं छूटेगी नहीं। देखो मैं उस जज को बहुत बधाई देता हूं कि जो किसी के सरकार के दबाव, क्योंकि आजकल bjp की सरकार जजों पर भी दबाव डाल रही है, लेकिन ये जज साहब को मैं सलाम करता हूँ, किसी के दबाव में नहीं आया। इस इन्होंने एनआईए एनआईए का पुलिस का काम है लोगों को पकड़वाना, ये छुड़वा रही है, छुड़वा एनआईए एटीएस एटीएस के स्टेटमेंट, एटीएस में जो जो विटनेस आए थे उनको नकार करके नई चीज़ ला के छोड़ना, उस जज को सलाम है, उसने नहीं माना किसी की बात, नहीं छोड़ेंगे वो।
और वो जज भी एनआईए के कोर्ट के थे, अपने ही एजेंसी की बात को नकार रहे थे। चलिए वो तो कोर्ट में साबित होगा। और भगवान के घर में देर है लेकिन अंधेर तो पक्का नहीं, इसका हम हम पे हमें इतना तो भरोसा है।
क्यों? तो फिर हमारे लिए क्यों नहीं बोलते ये बात?
और हम हमें जल्दी हमें जल्दी न्याय चाहिए, इसलिए हम
हमारे लिए क्यों? आप तो मुझे बोलते हो कि आपको सजा हुई, हमारे लिए क्यों ये बात बोलते हो देर अंधेर नहीं? तो मेरे लिए भी बात बोलो ना।
हम्म देखिए abu azmi जी, आप देश के खिलाफ आपके स्टेटमेंट है, रिकॉर्ड है,
क्यों? देश किसी के बाप का है क्या? देश मेरा नहीं क्या? मेरे बाल बच्चे यहीं पलते हैं, मैं क्या पागल हो क्या?
तो आपका बाप का है तो आप देश के खिलाफ बोलेंगे, खिला खिलाफ बोलेंगे।
मेरे बाप के देश में देश खराब नहीं, देश के लिए मेरे पुरखों ने इस देश के लिए अपनी बहुत बड़ी कुर्बानी दिया है।
हम्म
जब अठारह सौ सत्तावन की गदर में दिल्ली से लेकर अमृतसर तक कोई पेड़ बाकी नहीं था, मेरे पुरखों की इसमें लाशें न टांग दी गई फांसी दे करके, समझा आपने?
हम्म वो गदर नहीं था, वो स्वतंत्र संग्राम था, वो स्वतंत्र संग्राम था।
जी हाँ, जो जी हाँ, अंग्रेजों के खिलाफ गदर था।
वो गदर तो गलत है कहना, सावरकर ने उसको स्वतंत्र समर कहा था।
हम्म। अरे सावरकर साहब तो वहाँ थे, काला पानी में वहाँ चिट्ठी लिखा था अंग्रेज़ों को कि हमने गलती किया है, हमको छोड़ दिए, हम गांधी जी के आंदोलन को, हम स्वदेशी आंदोलन को कर्म करेंगे।
हाँ। ये भी झूठ है, ये ये भी झूठ है, ये भी आप लोगों ने फैला हुआ एक झूठ है।
क्या झूठ है बात करते हैं आप? आपको सब सब आपको सब झूठ लगता है? सावरकर साहब ने चिट्ठी लिखा कि मुझे छोड़ दो, मैंने गलती किया, मैं छूटूंगा तो गांधी जी के स्वदेशी आंदोलन को भी मैं कमज़ोर कर दूंगा।
हम्म, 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 हम्म।
कितनी चिट्ठी भेजा? किसी मुसलमान ने तो किसी मुसलमान ने नहीं जाया।
सावरकर जैसा आदमी हिंदुस्तान में हुआ नहीं, सावरकर जैसा आदमी हिंदुस्तान में हुआ नहीं।
आपको पता है कि वो भी, वो भी गिरफ्तार हुए थे गांधी जी के मर्डर में, सावरकर साहब।
कौन निर्दोष छूटे?
तो आप मुझे कह रहे हो कि आप तो आपने तो मुझे क्यों नहीं कहते निर्दोष छोटे?
हाँ, नहीं नहीं, आपकी तो जांच होनी चाहिए, मैं कह रहा हूँ।
हाँ, क्यों उनकी जांच क्यों नहीं होना चाहिए?
आप सावरकर के करिए ना जांच।
हाँ।
आपकी सरकार इतने साल थी, इतनी साल सरकार थी, तो आप समाजवादी पार्टी के सदस्य थे, समाजवादी पार्टी के सपोर्ट पे केंद्र में सत्ता थी।
हो चुकी, हो चुकी। मेरी कहाँ सरकार है? कौन सी सरकार मेरी है? समाजवादी पार्टी ने सिर्फ bjp की सरकार ना आने पाए, सांप्रदायिकता देश में ना फैले, इसलिए बिना शर्त के सपोर्ट दिया है। समाजवादी पार्टी कभी congress के साथ नहीं खड़ी है। congress और bjp दोनों एक ही थैले के चट्टे बट्टे हैं। क्या बात करते हैं आप?
<laughs> तो केंद्र में क्या करेंगे अभी?
केंद्र में, केंद्र में वही करेंगे।
मोदी को रोकने के लिए तो कुछ भी करने को तैयार है।
हाँ, उसको उनको रोकना ज़रूरी है, क्योंकि वो आज इतने बड़े झूठ बोलने वाला आदमी है।
हम्म,
सबके अकाउंट में पंद्रह पंद्रह बीस बीस लाख रुपए आएगा, बीस पैसा नहीं आज तक आया।
हम्म।
जा करके इखलाक अहमद के परिवार को मारा गया, आज एक जबान बोलने को तैयार नहीं।
कोर्ट ने कहा कि अखलाक के परिवार पे एफआईआर करो।
ठीक है ना, ठीक है ना, करो ना, करो ना।
कोर्ट ने कहा, कोर्ट ने, कोर्ट ने कहा कि वो मास था तो उस पे केस करो।
मारे क्यों उसको, मारे क्यों उसको? क्या कोर्ट, क्या कोर्ट के ऑर्डर से हत्या किए थे क्या? मार कैसे सकते हैं आप? यदि कोई आदमी कानून का उल्लंघन करता है उसको पकड़ो, मुकदमा चलाओ।
वो तो
आप घुस के मार देंगे क्या? ये कौन सा कानून है?
इतनी लाख गायें रोज मारी जाती हैं, गाय को पवित्र मानते हैं कि नहीं आप?
नहीं, गाय को तो आप, आपके भगवान गाय हो कि मैं गाय को आप hindu भाई मानता है इसलिए मैं उसका सम्मान करता हूँ, लेकिन मैं कैसे भगवान मान सकता हूँ?
हम्म।
मैं थोड़ा भगवान लाऊँ नहीं भाई, hindu भाई मानता है इसलिए उनके, उनके उन, मैं hindu भाई मानता है इसलिए मैं उनके, उनका आदर करते हुए सम्मान करता हूँ।
नहीं नहीं, ये मैंने कहा, मैंने कहा आप पवित्र मानते हैं ना। हाँ हाँ, उसकी लाखों की हत्या होती है, उसकी लाखों की हत्या होती है और कई बार तो उसको चिढ़ाने के लिए होती है।
गाय की हत्या नहीं होती है, बैल की होती थी, गाय की नहीं होती है। गाय तो बैंड पहले से है। औरंगजेब रहमतुल्लाह ने भी लिखा था कि गाय मत काटना, गाय के और, और, और हमारे मुग़ल बादशाहों ने फांसी की सज़ा के लिए कहा था गाय काटने के लिए।
ये मुझे, मुझे अभी गड़बड़ कहाँ है ये ध्यान में आ गया। abu azmi के यहाँ सॉफ्टवेयर में गड़बड़ कहाँ है अभी ध्यान में आ गया। अभी आप जाकिर नाइक का क्यों समर्थन कर रहे थे? क्योंकि आप तो औरंगजेब को फॉलो करते हैं।
मेरे पास औरंगज़ेब की वो भी है कि औरंगज़ेब ने मंदिर भी बनवाया मस्जिद के साथ साथ।
महाराष्ट्र में रहते, हिंदुस्तान में रहते, शिवाजी को भी ज़रा फॉलो करिए।
अरे शिवाजी महाराज की जय जयकार हो, क्या फॉलो करिए, आप जानते हैं शिवाजी महाराज के बारे में?
हाँ,
शिवाजी महाराज ग्रेट आदमी थे। ये ये आजकल के ये bjp आरएसएस के लोगों ने शिवाजी महाराज को बेचना शुरू कर दिया है। शिवाजी महाराज मुसलमानों के लिए बहुत अच्छे आदमी थे। शिवाजी महाराज के राज में शिवाजी शिवाजी ने शिवाजी शिवाजी के राज में किसी उनके उनके चालीस परसेंट सिपाही मुसलमान आजकल ये दिखाते हैं।
औरंगजेब से अच्छे थे कि नहीं? औरंगजेब से अच्छे थे कि नहीं? वो तो उनका जो सारा दारू गोला होता था उसका प्रमुख भी मुसलमान था, ये था।
हाँ आप लोग, हाँ तो फिर आप आप क्यों आप क्यों मुसलमानों के खिलाफ दिखाते हो उनको?
हाँ, तो वैसा मुसलमान बनिए ना। आप तो औरंगजेब को फॉलो करने वाला मुसलमान बन रहे।
बस नहीं नहीं ऐसा उनकी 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 मुस
अच्छा, आपको अगर कहा जाए कि शिवाजी या औरंगजेब, तो दोनों में से किसको आप पसंद करेंगे?
नहीं नहीं ये सब ये कोई मतलब नहीं, आप ये सब क्यों लड़ाते हो? हम दो, दोनों को मान, मानते हैं, जो दोनों को जो अच्छी चीज़ों को लेना चाहिए हमें, मगर मगर शिवाजी महाराज को
क्यों क्यों? जिस जिस औरंगजेब को अपने बाप को जिसने नहीं छोड़ा, अपने भाई को जिसने नहीं छोड़ा, अपने बेटे को जिसने नहीं छोड़ा, सत्ता के लिए, सत्ता के लिए शिवाजी से उसकी कैसे तुलना हो सकती है?
इंसाफ इंसाफ राजकाज है ये सब, ये सब राजकाज है, इंसाफ है, इंसाफ है, राजकाज है।
शिवाजी महाराज एक
देखिए मैं मैंने मैंने तुलना नहीं किया, मैंने तुलना नहीं किया। आप लोग जो आज bjp के लोग, आर ये शिवसेना के लोग जो आज बेचते हैं और शिवाजी महाराज की बात करते हैं और मुसलमानों के खिलाफ रहते हैं, शिवाजी महाराज के मानने वाले कभी मुसलमानों के खिलाफ नहीं हो सकते। देखिए अगर अफजल खान से शिवाजी महाराज की लड़ाई थी तो ये राजनीतिक लड़ाई थी, औरंगजेब से लड़ाई थी तो राजनीतिक लड़ाई थी।
अफजल अफजल खान को मारने के बाद उसकी कब्र की सही समय पे पूजा हो, इसलिए शिवाजी महाराज ने साठ एकड़ जमीन दे दी।
तो मैं तो जय जयकार कर रहा हूँ ना, मैं कहा वही जय जयकार कर रहा हूँ।
हाँ, लेकिन वही उसका आज वहां पर बड़ा बड़ा मजार बना के ऐसे जयंती मनाई जाती है जैसे वो शिवाजी महाराज को मारने आया था तो कोई विक्रम करने आया था।
नहीं नहीं कभी कभी नहीं, ऐसा कभी नहीं। मुसलमान इस देश का शिवाजी महाराज के साथ खड़ा है, लेकिन ज़बरदस्ती जानबूझ करके ये शिवसेना के लोग महाराष्ट्र में शिवाजी महाराज को के नाम को बेच करके राजनीति करना चाहते हैं। शिवाजी महाराज की पैर के धूल के बराबर नहीं, ये लोग क्या बात करते हैं शिवाजी महाराज की।
नहीं, वो तो कोई नहीं हो सकता, वो तो शिवाजी महाराज के बराबरी का होने का क्या कारण है।
हम्म।
लेकिन खैर, हम इतिहास से थोड़ा आगे बढ़ते हैं।
उनकी सोच, उनकी सोच भी नहीं इनके पास है।
आगे क्या, abu आज़मी का क्या लक्ष्य है, क्या टारगेट है?
मेरा मेरा लक्ष्य है, मेरा लक्ष्य है कि जो लोग भी इस देश के अंदर सांप्रदायिकता या दहशतगर्दी, टेररिज्म में लगे हुए, इन सब पे बंदी लगना चाहिए।
हिंदुस्तान को इस्लामिक देश बनाना।
जिस तरह से सीमी पे पाबंदी लगी, इसी तरह से अभिनव भारत पर पाबंदी लगे, सनातन संस्था पे पाबंदी लगे। इंसाफ किसी ज़ात धर्म को देख करके नहीं, कानून के मुताबिक चाहे गरीब हो अमीर हो उसके ऊपर पाबंदी लगना चाहिए। परंतु आज देख रहा हूँ कि आरएसएस की, bjp की गुंडागर्दी, दादागिरी की वजह से कानून यहाँ काम नहीं कर रहा है। अगर आज ये कहा जा रहा है ढाका के अंदर जाकिर नायक का फॉलोअर था, तो मैं कहता हूँ कि यहाँ सनातन संस्था के लोगों ने डाबुलकर मर्डर किया और कितने मर्डर करने वाले थे, क्या क्या चीज़ सामने आई हुई है, उस पर पाबंदी क्यों नहीं लगती देश में? हम उसको पाबंदी लगवाना चाहते हैं। हमारी ये कोशिश है कि देश में जो लोग भी गलत कामों में हैं, क्या
आपने मेरे मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। मैंने आपको पूछा कि जाकिर का तो लक्ष्य है कि islam का राज्य स्थापित करना है, खलीफा का राज्य लाना है। आप उसके साथ है तो क्या हिंदुस्तान पे खलीफा का राज्य लाना चाहते हैं कि लोकतांत्रिक रखेंगे?
नहीं नहीं मैं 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 हिंदुस्तान को लोकतांत्रिक बनाना चाहता हूँ।
हम्म।
भारतवर्ष का संविधान जो है वो लागू होना चाहिए। जिस तरह से सर सैयद अहमद खान ने कहा था, ये मेरा देश, मैं, मैं बिल्कुल एक जैसा, एक, एक जैसा लागू, मतलब कानून जो है सबके गरीब अमीर के नाम पर, धर्म के नाम पर किसी के साथ ज़बरदस्ती नहीं होना चाहिए।
ये सब पे एक जैसा लागू होना चाहिए। हाँ, कॉमन सिविल कोड होना चाहिए।
नहीं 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 नहीं, नहीं, नहीं मैं मैं आपसे कह, मैं आपसे मैं अभी कोई, अरे भाई साहब इसका तो हिंदू भाई पहले मुखालफत करने वाला, अपोज करने वाला है।
अरे बदल गए, बदल गए। अभी बोला कि सबका समान होना चाहिए और बोल रहे कि देखा। अच्छा, मुझे बताइए, मुस्लिम महिला को, हमारी बहनों को ट्रिपल तलाक वाला श्राप से मुक्ति देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए?
नहीं, बिल्कुल तलाक तलाक देखिए, ये उलमाओं का काम है। देखिए, मगर हम ज़रूर जानते हैं कि नहीं
अरे नहीं, जहां नहीं वहां आप बड़े धर्म के ये बन जाते हैं।
नहीं नहीं, मैं मैं देखिए ऐसा आप अभी कहेंगे कि आप अल्लाह के, आप ये कहेंगे
मुस्लिम बहनों के लिए तो खड़ा हो जाइए कम से कम, इतना तो, इतना तो सोचिए।
मुस्लिम कुरान शरीफ में पैदा होने लेकर के मरने तक दुनिया जब तक रहेगी, जब तक के लिए कानून बना दिया गया है, उस कानून की मुखालफत कोई दुनिया का कानून और islam का कानून नहीं, मैं मैं सम, बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता हूँ।
लेकिन ट्रिप, इसका मतलब आप ट्रिपल तलाक का समर्थन करते हैं।
उसमें उलमाए कराम की बहस हो रही है, निकल के जो चीज़ आएगी उसको हम सामने ले आएंगे।
अच्छा, उसमें कोर्ट आदेश देने वाला, अच्छा कोर्ट ने आदेश दिया तो
आज सरकार क्या होती है? नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं नहीं, कोर्ट के आदेश, कोर्ट का आदेश धर्म के अंदर इंटरफियर बिल्कुल नहीं चलेगा।
यही बात अगर hindu राम मंदिर के लिए करे तो आप कहेंगे नहीं।
तो आप आप चर्च को कोर्ट से ऑर्डर लाओ, बनाओ ना, कौन बोलता है?
अरे मतलब आप मत, मतलब आप मंदिर के लिए कोर्ट के आदेश चाहते हैं और तलाक बंद करने के लिए कोर्ट का आदेश मानने को तैयार नहीं है।
कौन से कोर्ट ने ऑर्डर किया तोड़ने के लिए? कौन सी? नहीं, अरे मैं इसके लिए मैंने मैं सुनिए ना, मैंने मैंने मैं वहाँ धर्म की, यहाँ मैं मंदिर की बात कर रहा हूँ। मंदिर को तोड़ने के लिए, मंदिर को उन्नीस सौ नाइनटीन फोर्टी नाइन से नाइनटीन फोर्टी नहीं तो नाइनटीन फोर्टी नाइन से मुकदमा चल रहा है, आपने तोड़ा कैसे?
दोनों भी धर्म के विषय है ना, दोनों धर्म के विषय है। मतलब सुप्रीम को सुप्रीम कोर्ट अगर मंदिर का आदेश दे तो आपको मान्य है, लेकिन तलाक पे मान्य नहीं है।
हाँ बिल्कुल मान्य है। नहीं, उस पर मान्य इसलिए नहीं, नहीं बिल्कुल मान्य, तलाक पे नहीं, तलाक पे हमारा पर्सनल पर्सनल लॉ बोर्ड बना हुआ है और हमें 1947 से परमिशन है, हर धर्म को परमिशन है अपने धर्म पे चलो।
मुस्लिम मुस्लिम भगिनियों का जरा सोचिए, हैदराबाद में शेख आता है, उधर से शेख आता है, मैं वही कह रहा हूँ ना, हैदराबाद में शेख आता है, सत्तर साल का बड़ा नोट लेके आता है, नौ दस चौदह साल की लड़की से शादी करता है पंद्रह दिन के लिए, ओवैसी के डल्ले, ओवैसी के डल्ले उनका समर्थन करते हैं,
जो जो जो, जो क्यों आपकी बहन है क्या? मुस्लिम बहन हमारी बहन नहीं है क्या? और यहाँ दस दस साल, यहाँ दस दस साल की, दस दस यहाँ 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 दस दस साल की औरतों को लेकर के रखेल बना कर रखते हैं, उसको आपको वो कबूल है क्या आपको?
तो आप उसका समर्थन करते हैं।
वो कबूल क्या? किसका,
मैं तो कहता ऐसे लोगों को फांसी देनी चाहिए जो ऐसे लड़कियों का शोषण करते हैं उनका।
किसको फांसी देना चाहिए? नहीं, शोषण शोषण करने वालों को बिल्कुल फांसी देना चाहिए, परंतु धर्म के नाम नहीं, नहीं ऐसा नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं मैं उसके खिलाफ हूँ, बोल तो रहा हूँ ना।
तो ये धर्म के नाम पे शोषण नहीं, पंद्रह दिन के लिए शादी होती है क्या? पंद्रह दिन के लिए शादी होती है? हाँ तो ये बोलिए ना, ओवैसी के, ओवैसी के गुंडे उसका समर्थन करते हैं।
नहीं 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 ओवैसी उसी से वो मुझे नहीं मालूम। पंद्रह दिन की कोई islam में शादी नहीं है, ऐसी कोई शादी बिल्कुल नहीं, उसके खिलाफ खड़े होना चाहिए, बिल्कुल मैं खड़ा हूँ आपके साथ।
मुसलमान लड़का अगर hindu लड़की की शादी करके आता है तो abu azmi उसको एक मोटरसाइकिल देते हैं, घर बैठा के सजा के देते हैं।
नो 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 नो, हम कभी पसंद ही नहीं करते। सुन लो हमारी अपनी राय सुन लो, सुन लो सुन लो, हम कभी भी, हम कभी भी, हम हमने नहीं किया, हमारे बच्चे ने शादी खुद किया है, हमने
सो बहू भी आपने hindu की है, नहीं बहू hindu की है। अच्छा, आपकी आप बेटी अगर आपकी hindu के घर जाना चाहेगी तो स्वागत करेंगे?
नहीं, बिल्कुल नहीं स्वागत करूंगा, बिल्कुल रोकूंगा उसको, मना करूंगा उसको।
क्यों क्यों? बच्ची चलती है,
नहीं, मैं तो मैं तो आदमी को, मेरे बच्चों को मना करता हूँ किसी को कि अपने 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 समाज में शादी, सुनो भाई, सुनो सुनो, आप, मैंने शादी नहीं, मेरे बच्चे ने खुद शादी किया है।
बच्चे ने शादी की ना, बच्चे ने शादी की ना, उसको आप विरोध नहीं करें। हाँ की, और आपकी बच्ची अगर करना चाहती hindu से, मर्जी से, मर्जी से, अच्छे लड़के से,
नहीं नहीं, मैं विरोध करूंगा, मैं मैं मर्जी तो मैं दूंगा नहीं, मैं तो मर्जी दूंगा ही नहीं, उसकी पहली बात है, मैं उस ख्याल का आदमी हूँ।
अच्छा फिर भी कर दी,
नहीं कर ली तो मैं नाराज़ रहूँगा। और सुनिए ना, और क्या कर सकता हूँ?
इतना है ना।
जो क्या मार मार थोड़ी सकता हूँ?
नहीं तो वो तो वो जाकिर तो कहता है कि islam से जो बाहर जाता है उसका कत्ल करो।
नहीं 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 नहीं, सुनिए ना, कत्ल नहीं है, मैं कत्ल को बोल नहीं सकता, पहली बात। तो दूसरी बात क्या है कि मैं किसी भी दूसरे धर्म में शादी करने को मुझे पसंद नहीं, इसलिए पसंद नहीं है कि माँ बाप पैदा करते हैं, अपने धर्म में आओ, अपने अपनी अपने सारे संस्कृत को, अपने पूरे उसको फेस्टिवल को अच्छी तरह करो। अगर कोई जाता है इधर से उधर तो भाई जाए, उसमें कोई क्या कर सकता है?
हमको अलाउ नहीं करना किसी लड़का, कोई माँ बाप, कोई माँ बाप भी आज चाहे हिंदू हो या मुसलमान अपने बेटे या बेटी को किसी और धर्म में खुशी से नहीं, लड़की नहीं मानती हो तो कर देते होंगे बेचारे।
ज़रा आपके नाइक को भी बोलिए कि हिम्मत है तो ज़रा सुदर्शन पे आए। आप आए, इसके लिए हम आपके आभारी हैं।